दिम्पल की राजनीती ने पकड़ी रफ्तार अखलेश को दिम्पल के रूप में मिली बड़ी रण नीतिकार दिम्पल ने किये ऐसी सियासत बीजेपी को लग सकता है बड़ा छटका सपा सांसर डिम्पल यादव ने मेंपुरी के रण के दौरान जो कर दिखाया वहीं अब राश्टिय स्टर पर उन्होंने नया प्रयोग किया जैसे डिम्पल यादव ने अपने पती अखलेश आदव के अपने चाचा शेवपाल यादव से दूरियों को खत्म कर दिखाया जैसे डिम्पल ने अपने ससुर को बिश्वास में लेकर अपनी और से सपा की और बीजेपी के खिराब मोचा लेने के लिए मनाया जैसे डिमपल ने शियवपाल को ये विश्वास दिलाया अब पहली जैसा कुछ नहीं होगा अब मुलायम परिवार समाजवादी परिवार में बिलकुल नए तरीके की सियासत होगी वैसे ही डिमपल ने अपनी सियासत राश्ट्रिय सर पर बीजेपी के खिलाफ एक नई रणनीती का अगास कर दिया शुरुबाद डिमपल ने कुछ इस तरीके से की है आप भी सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे आप भी सोचेंगे डिमपल यादव को वाकई में अपने ससुर दिबंगत मुलायम सिंग यादव का आश्रवाद मिल गया डिमपल की राचनीती तो बिलकुल ही जमीनी हो गई बताएंगे आपको डिमपल ने ऐसा क्या किया लेकिन उससे पहले जान लीजे डिमपल की पती अखलेश यादव अब जबकि यूपी में हुए तीन सीटों पर उपचुनाब से फ्री हो गए हैं तो उन्होंने क्या किया उनकी राचनीती किस तरफ जा रही है सपा प्रमुख अकलेश यादव मैंपुरी लोकसबा सीट पर हुए उपचुनाब में भाजपा को माद दे कर बेहत आत्मश्वास से भरे हुए दिखाई दे रहे हैं रामपुर विदान सबा सीट पर मिली हार के बावजू सपा प्रमुख अकलेश यादव द्वारा पतनी डिंपल यादव द्वारा लोकस सबा पहुंच जाने के कारण राहत महसूस की है इसकी जलक अकलेश के इस नए रूप के जरीय सामने आई जब दिल्ली में केसियार के साथ देखे भारत राष्ट्र समीती के अध्यक्ष और तेलंगारा के मुख्यमंत्री के चंदरशेखर राओ ने दिल्ली में पार्टी मुख्याले का उदगाटन किया उदगाटन समारों में समाजवादी पार्टी के बरिष्ट अकलेश आदव और जेडियेस के बरिष नेता एचडी कुमार स्वामी भी मौजूद रहे केसियार के पार्टी ने कई किसान संगठनों को भी कारकरम में बुलाया था अकलेश जब केसियार से मिले तो सियासी गल्यारे में चर्चा होने लगी जिस रहा से अकलेश ने 2022 के विधान स्वा चुनाव में गटबंदन का गुल्दस्सा बनाया था ठीक उसी तरह अकलेश 2024 में एक टीम बनाने के तैयारी कर रहे हैं क्योंकि आज दिल्ली में अकलेश ने जिनने इताओ के नाम लिये उनमें बिहार के सियाम नितीश कुमार पश्च्वि मंगाल के सियाम ममता बैनर जी तेलंगारा के सियाम केसियार का नाम शामिल है अगर यूपी को मिलाकर इन सभी राज्यों के सीट को जोड़ दें तो लोकसवा की एक तिहाई होती है इसकी ज़रक उस समय अकलेश की बातों में दिखाई दी जब उन्होंने साल 2024 के लोकसवा चुनाफ का जिक्र करते हुए कहा विपक्ष सत्तधारी पार्टी भाजपा के सामने मस्बूती से लड़ेगा और पूरी ताकत से उसे हराने के लिए एक जुठ होगा अखलेश यादव ने कहा कि केंदर की सरकार विपक्ष को खत्म करना चाहती है लेकिन विपक्ष उतनी ही मस्बूती के साथ उनके सामने डटा हुआ है और उन्हें चुनौती दे रहा है अखलेश यादव से 2024 के चुनाव में विपक्ष के नेता के बारे में सवाल किया तो उन्होंने कहा कि इसके हमें कोई चिंता नहीं है मंगाल के मुख्य मंतरी ममता बेनर जी, बिहार के सीम, नितीश कुमार और तेलंगारा के सीम केसियार इस विशे पर काफी गंभीरता से काम कर रहे हैं और 2024 के पहले ही विपक्ष के सशक्त नेता को खोज लिया जाएगा जिसके अगवाई में सपा, रालोद, राजट, त्रणमूल, जद्यू, केसियार की पार्टी, भारत, राष्ट, समीती, समेत, कई दल, एक छत्री के नीचे आकर भाजपा को हराने के लिए काम करेंगे डिमपल यादव को शबद दिलाने दिल्ली पहुंचे अकलेश यादव ने नितीश, ममता और केसियार के साथ आगे बढ़ने के संके दे कर अपने इरादे साफ कर दिये कि अब अकलेश की नज़र 2024 पर है और इसके लिए अकलेश अब उन तमाम सहयोगियों को अपने पाले पश्रमंगार में लोकसभा के 42 सीट और तिलंगारा में लोकसभा की 17 सीट हैं ऐसे मगर उत्तर प्रदेश के 80 सीटों को भी जोड़ लिया जाये तो कुल मिलाकर 189 लोकसभा सीटों को लेकर समाचवादी पार्टे गटवंदन बराने में जुटी हुई है यानि लोकसभा की एक तिहाई सीटिया के लिए इन चार राजों में हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इन राजों में कॉंग्रिस लगतार हाश्य पर है बावजुद इसके कोई भी कॉंग्रिस को खारिश नहीं कर सकता यही बजा है कि डिमपल यादव ने कॉंग्रि देश ने तो नहीं ही कहा होगा यानि साफ है कि डिमपल ने सोनिया के पैठ चूकर आशरबाद लेकर यह संकेत दे दिये कि बीजेपी के खिराब विपक्षी एकता के लिए कॉंग्रिस का साथ होना जरूरी है ऐसे में सवाल यह है कि डिमपल की तरफ से 24 के लिए मिले संके को कॉंग्रिस किस तरह से लेती है क्या राहुल नितीश ममता के साथ आएंगे बड़ा सवाल यह भी क्या यह सीटे 24 के पिच्वर भाजपा को टकर देने के लिए काफी है और एक सवाल सकडवन्दन की नेता का भी कौन होगा यह अपने आप में सबसे बड़ा सवाल है इन स हुआ हुआ है